इयत्ता नववी मराठी। सखू आजी। ये कहानी का लेखक है राजन गवस। पहले कथाकार के बारे में जानकारी। प्रसिद्ध कथा कादंबरीकार, कवि, समीक्षक, संशोधक, भंडार भोग, धिंगाणा, कळप, तणकट इत्यादि कादंबरिया, हुंदका काव्य संग्रह, काच कवड्या हा ललित गद्य संग्रह प्रसिद्ध आहे। तो राजन गावस नामक जो कथाकार है उनके बारे में यहाँ पर बताया है। वो बहुत ही प्रसिद्ध कथाकार है। कथाकार यानी कथा लिखने वाला, कादंबरीकार बड़े-बड़े नॉवेल्स लिखने वाला, कवि, समीक्षक मतलब क्रिटिक, अलग-अलग लोगों ने लिखा हुआ बुक्स को उसके बारे में स्टडी करके उसके बारे में लिखने वाला, और संशोधक, ऐसा ये सभी फील्ड में राजन गवस बहुत ही प्रसिद्ध है। और उनके कुछ बुक्स का नाम इधर दिया हुआ है। भंडार भोग, धिंगाणा, कळप, तणकट, ये सभी कादंबरियों का नाम है। हुंदका एक काव्य संग्रह है। काच कवड़िया ये एक ललित गद्य संग्रह है। प्रस्तुत पाठात सखू आजीच्या मनातील जुन्या नव्या जीवनमूल्यांविषयीचे भान, तिची प्रगतिशील दृष्टी, निर्णय क्षमता, माणसांवरचे प्रेम अतिशय सहजतेने व ओघवत्या शैलीत लेखकाने वर्णन केले आहे। तो इस पाठ में सखू आजी नाम का एक बहुत ही बूढ़ी एक इंसान के मनातील जुन्या नव्या जीवन मूल्यांविषयीचे भान, तो उनके मन में जो नए जूने जो जीवन है, जिंदगी है, उसके मूल्य और उनकी जो प्रगतिशील दृष्टि, प्रगतिशील मतलब डेवलपमेंटल तरीके का जो नज़रिया और निर्णय क्षमता यानी फैसला लेने का कैपेसिटी, माणसांवरचे प्रेम मतलब इंसानों के लिए जो उनके मन में जो प्यार है, ये सभी अतिशय सहजतेने व ओघवत्या शैलीत मतलब बहुत ही बहुत ही सिंपल तरीके से एकदम फ्लो भाषा में उन्होंने यानी राजन गवस नामक जो कथाकार है उन्होंने वर्णन किया है।
सखू आजी परवा वारली. सखू आजी परवा वारली, परवा मीन्स परसों, वारली, वारली मीन्स उनका देहांत हो गया, उनका डेथ हो गया. ही गोष्ट कदाचित सांगण्या इतपत महत्त्वाची नसेल. ये जो बात है, ये गोष्ट कदाचित शायद सांगण्या इतपत मतलब बोलने जैसा कोई बड़ी बात या कोई महत्वाची बात नहीं, मतलब बहुत ही इम्पोर्टेंट कोई बात नहीं है कि सखू आजी वारली. कारण आपण कितीतरी मृत्यू रोज अनुभवत असतो. कारण क्या है? क्योंकि कितने सारे लोगों का मृत्यु का न्यूज़ रोज हमको सुनने को मिलता है. हमारे जीवन में कितने सारे लोगों का मौत होते रहते हैं. मग सखू आजी मरण पावली याला विशेष महत्त्व काय, असा प्रश्न कोणीही उपस्थित करू शके. तो कोई आजकल तो मतलब हर दूसरे तीसरे दिन कोई ना कोई मरा हुआ न्यूज़ हम देख सुनते हैं. तो इसमें ये सखू आजी मरण पावली यानी सखू आजी गुजर गई, ये बात में इतना क्या विशेष महत्व है, इतना क्या इम्पोर्टेंस है, ऐसा कोणीही उपस्थित करू शके, मतलब असा प्रश्न कोणीही उपस्थित करू शके, ऐसा सवाल कोई भी पूछ सकते हैं. याबाबत मला काहीही म्हणायचे नाही. अगर किसी ने ऐसा सवाल किया कि सखू आजी गुजर जाने पे क्या इतना इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बात है, अगर कोई पूछेंगे तो मला काहीही म्हणायचं नाही, उनके जवाब में मुझे कुछ भी बोलना नहीं है. तरीही सखू आजीचा मृत्यू मला खोलवर जखम करून गेला. खोलवर मतलब बहुत ही गहरा एक जख्म मेरे मन में देकर गया सखू आजी की मृत्यू. आपलं असं काही हरवलं असं मला आज आजही वाटतंय. मतलब सखू आजी का जो मौत होने के बाद, उनका देहांत होने के बाद असं मला वाटलं की माझा आपलं काही हरवलं, मेरा अपना कुछ तो या कोई तो आ, क्या बोलते हैं लॉस्ट हो गया, ऐसा मुझे लगने लगा और आज भी ऐसा लगता है. माझ्या जगण्यातलं एक शुभ्र निरभ्र काही संपलं अशी एक पोकळी वाटते. मतलब मेरे जीवन में, मेरा जो जीवन है, मेरा ये दुनिया है, इसमें का कुछ शुभ्र निरभ्र यानी एकदम साफ सुथरा, एकदम पावन, एकदम पवित्र का एक कोई तो चीज़ संपलं यानी ख़त्म हो गया, अशी एक पोकळी वाटते. मतलब ऐसा एक खाली खालीपन मुझे बढ़ मेरे अंदर बढ़ने लगा. कोण सखू आजी? माझी कोण लागत होती ती? कोणीच नाही. ये सखू आजी कौन है? मेरा कौन लगती है वो? कोणीच नाही. ना माझ्या जातीची ना पातीची, ना मेरे जात पात का कुछ भी नहीं लगती, पण तरीही ती माझ्या जवळची होती. मेरा अपना कोई नहीं लगती थी, पर फिर भी वो मेरी बहुत ही करीब की थी. रक्ताच्या माणसा इतकीच, जैसे रक्ताचा माणसा मतलब मेरे खून के रिलेशन का उतना.
सखू आजीचे वय वर्षे नव्वद। और सखू आजी जब गुजर जा गुजर गई तब उनका उम्र वय कितनी है? नव्वद यानी नाइन्टी इयर्स की थी। हातात काठी और वो मतलब लास्ट लास्ट के टाइम की बात है कि हाथ में काठी लेकर घूमती थी। वाकून कमान झालेले शरीर, वाकून यानी मुड़कर टेढ़े होकर या झुककर एकदम कमान जैसे आर्क जैसे बना हुआ एक शरीर। चेहरा सुरकुत्यांनी भरलेला, पूरे रिंकल्स के बूढ़े होने पे जो चेहरा झुर्रियाँ होती है तो वैसा रिंकल्स भरे हुए, झुर्रियों भरे हुए चेहरा। सखू आजी गल्लीतून जाताना कोणी सहज म्हटलं, हाँ सहज यानी ऐसे ही नॉर्मली सखू आजी अगर गली से जाते हुए देखेंगे तो कोई ऐसा नॉर्मली कहा अगर आजी कुठं चाललीस, हाँ आजी कहाँ पर चले, तर लगेच उत्तर, तो ये सुनने की देरी है, लगेच यानी तुरंत उत्तर मिल जाता है। कुठं जातोय बाबा, म्हातारं माणूस, हाडं गेली वड्याला, बघा माझ्या माड्याला। ऐसा सखू आजी एक कविता जैसा बोलती है एकदम राइमिंग के साथ। क्या बोले, कुठं जातोय बाबा, मतलब मैं म्हातारी कहाँ पर, म्हातारी मतलब बूढ़े इंसान, बूढ़ी कहाँ जाने का, म्हातारं माणूस मतलब बूढ़ी इंसान है, हाडं गेली वड्याला, बघा माझ्या मड्याला। मेरा हाड मतलब जब चिता जलाने के बाद जो भस्म और जो हड्डी वगैरह जो पानी में डाल देते हैं, तो वैसा मतलब मेरा जो मरण हो गया है या फिर मेरा ये जो अ, शरीर है, शरीर को तुम देखो, मतलब यहाँ पर बोल रहे कि हाडं गेली वड्याला, और आगे बोल रहे कि हाड गेली वड्याला, हाँ बघा माझ्या मड्याला, मतलब माझी हाडे स्मशानात पोहोचली, आता तुम्ही फक्त माझा मड्याला बघा, मतलब मड्याला मतलब माझ्या प्रेताला, यानी मेरे शरीर को ही सिर्फ देखो, बाकी तो मेरा आत्मा पहुंच गई या फिर मैं ऑलमोस्ट मर गई है, ऐसा वो बोलती है। म्हातारी काय बोलले बोलते हे सगळ्यांना समजायचं असं नाही। और ये ऐसे गाने के जैसा या कविता जैसा जो बोलती है एक एक सवाल के जवाब पे, तो ये हर किसी को सगळ्यांना समजायचं असं नाही, हर किसी को समझ जाए ऐसा नहीं है। पण प्रत्येक जण तिच्याशी बोलायचा प्रयत्न करतो, लेकिन हर कोई तिच्याशी बोलायचा, उनसे बोलने का, उनका बात सुनने का बहुत ही कोशिश करते हैं। म्हातारी प्रत्येकांशी बोलते और ऐसा नहीं कि किसी को अवॉइड करती है, ये सखू आजी हर किसी से बात करती है। मला सखू आजी नेहमीच एक कविता वाटते। और मेरे बारे में मतलब लेखक बोल रहे कि मेरे लिए तो सखू आजी हमेशा एक कविता ही लगती है। ती कवितेत बोलते, कवितेत जगते, और वो पूरे कविता में ही, पोएम में ही बात करती है और पोएम में ही या कविते में ही जीती है। तिच्या इतकं प्रचंड भाषिक ज्ञान मला कोणाकडंच दिसलं नाही। उनका उतना प्रचंड, प्रचंड मतलब बहुत ज़्यादा, भाषिक ज्ञान यानी लैंग्वेज का नॉलेज कोणाकडून कोणाकडंच दिसत नाही। मतलब किसी का के पास भी मैंने इतना भाषा ज्ञान देखा नहीं है जितना सखू आजी के पास है। सखू आजी सहज बोलायला लागली तरी एक कविताच बोलायची। अगर समझो ऐसे नॉर्मली सहज सहजतेपणे तो एकदम नॉर्मल तरीके से भी बात करेंगे तभी भी क्या ही होगा, कविताच बोलायची, कविता में ही बात करने का। म्हणजे कोणी म्हटलं, अगर किसी ने बोला म्हातारी गप्प घरात बसायचं सोडून कुठं निघालीस मरायला। हाँ, अगर इनको किधर जाते हुए देखेंगे झुक झुक के काठी लगा लगा के चलते हुए कोई देखेंगे रास्ते में, अगर किसी ने पूछ लिया म्हातारी गप्प घरात बसायचं, घरात बसायचं सोडून, मतलब चुपचाप घर में बैठने का छोड़ के कुठं निघालीस मरायला, मरने के लिए कहाँ निकली, कहाँ मरने निकली, ऐसा कोई पूछेंगे तर लगेच म्हणायची, तुरंत बोलने की, मरण लोकाला सरण दिकाला, माझं कपाळ भरलं आभाळ, मरलं माणूस झिजलं कानूस, म्हातारी नवसाची भरून उरायची। हे सगळं ती जी ती जुळवून बोलायची असं नाही, पण ती बोलायला लागली की आपोआपच तिच्या तोंडातून ते बाहेर बाहेर यायचे। और ये इस तरह बोलती है कि मरण लोकाला मतलब लोकों लोकांना फक्त मरणच मतलब मृत्यूच दिसतो। सरण दिकाला मतलब जो आत्मा है वो आत्मा कभी मरते नहीं है। चिता पर जो चिता से जो आत्मा जो निकलते हैं हमेशा रहता है, कभी मरता नहीं है। माझं कपाळ भरलं आभाळ, माझं कपाळ भरलं आभाळ मतलब पावसाच्या ढगाने आभाळ जसे भरलेले असते तसे माझे नसीब नशीब आगे आहे, मतलब मेरा नसीब भी उसी तरह है जो आ, बा, बादल से भरे हुए आसमान की तरह है। मरलं माणूस झिजलं कानूस, मतलब ऐसे एक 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 लाइन से ऐसा बोल रहे हैं। माणूस मरलं, मरलं माणूस, मरलं माणूस झिजलं कानूस, मरलं माणूस मीन्स मेलेले माणूस किस तरह है, झिजलं कानूस मतलब खराब हो गया हुआ कणसा के, मतलब जो अ, अनाज के वगैरह जो दाने हैं उसके जैसा जीर्ण हो गया हुआ कणस के तरह है। म्हातारी नवसाची भरून उरायची, म्हातारी नवसाची भरून उरायची। तो उनका कहना है कि म्हातारी नवसाची भरून उरायची मतलब ही आजी म्हातारी मतलब ये आजी तुम्हाला नवसाने मिळालेली आहे और ये जल्दी वो मरने वाली नहीं है या यहाँ से चले जाने वाली नहीं है, ये हमेशा यहाँ पर रहने वाली है। हे सगळं ती जुळवून बोलवाय बोलायची असं नाही। और ये ऐसा नहीं कि एक एक सेंटेंस को ऐसा जोड़ जोड़ के सोच सोच के बोले, ऐसा नहीं है। पण ती बोलायला लागली की आपोआपच तिच्या तोंडातून ते बाहेर याय बाहेर यायचे। अगर वो बोलने लगी कि तो ये एक के पीछे एक करके लाइंस उसके मुंह में आते ही रहता है।
तिच्याशी बोलताना एक अवर्णनीय आनंद मिळायचा. अवर्णनीय यानी जो एक्सप्लेन नहीं कर सकता, जो वर्णन नहीं कर सकता, वैसा एक खुशी उनसे बात करने पर मिलता है. लहानपणी जा शाळेला जाता जाता आजी आम्हाला गोळा करून बसायची. लहानपणी यानी बचपन में स्कूल में जाते जाते रास्ते में ये सखू आजी हमको बच्चों को सबको गोळा करून बसायची, मतलब इकट्ठा करके बैठा बिठाने की. शेतातल्या देवाच्या गोष्टी सांगायची. खेती में जो देव है, भगवान है, उसका कहानी बोलने का. आजीची गोष्ट कधी कधी आठवडा आठवडा चालायची. कभी कभी ये जो सखू आजी का जो कहानी है हफ्ते हफ्ते चलने का, आठवडा यानी वीक. शाळेला जाताना काही वेळ, मतलब कुछ देर स्कूल जाते जाते कुछ बात थोड़े बहुत स्टोरी सुनाएंगे और शाळेतून येताना काही वेळ, आते वक्त थोड़ा देर स्टोरी सुनाएंगे. असा तो ठरलेला कार्यक्रम असायचा. ऐसा ये फिक्स काम रहता था हमारा, स्कूल जाते जाते भी और स्कूल से आते आते भी. एकदा आजीने एक गोष्ट सहज सुरू केली आणि संपवली. एक दिन आजी ने एक गोष्ट, एक कहानी ऐसे ही चालू किया और ख़त्म भी कर दी. पण ती माझ्या मनात दीर्घकाळ रेंगावली रेंगाळली. लेकिन वो एक स्टोरी मेरे मन में बहुत टाइम तक, दीर्घकाल यानी बहुत ही वक्त तक रेंगाळली, मतलब मेरे मन में ही रहा. आजी म्हणाली, शेतात एक साप होता. तो वो कहानी आई आजी ने इस तरह बताई. शेतात एक साप होता, खेती में एक साप था. त्याचा माणूस झाला, वो साप इंसान बन गया. त्याला पंख फुटले और उसको पंख आया, पंख खिल गया, विंग्स आया. तो समुद्रात गेला और उसके बाद वो समुद्र में समुद्र में चला गया. चार तप तपश्चर्या के लिए, चार तप, तप मीन्स बारह साल का जो वक्त होता है उसको तप कहते हैं. तो वैसा चार तप तपस्या के लिए, तपस्या मतलब भगवान का प्रसन्नता के लिए तपस्या करते, मेडिटेशन करते, सालों साल खाना पीना सब कुछ छोड़ के भगवान के चरणों में भगवान के नाम जपते हुए बैठते, उसको तपस्या कहते हैं. तो तपश्चर्या के लिए परत आला, तपश्चर्या करून परत आला, वापस आया. त्याचा बैल झाला, वापस आकर वो बैल बन गया. खांदा मळला, मतलब बैलपोळा का जो एक सी एक सण होता है, एक त्योहार होता है, उस त्योहार में का एक एक रीति, एक रिवाज, एक छोटा सा एक त्योहार है, खंद मळ मळणी. खंद मळणी मतलब बैल को प्रिपेयर वगैरह करता है, किसके लिए? प्लाविंग करने के लिए, खेती जोतने के लिए. तो नांगर जुंबला मतलब प्लफ वगैरह जुड़ाया, एकदम रेडी रखा. फळाला नागिन डसली और इतने में जो प्लव है, प्लव मीन्स जो हल है, बैल चलाते जो हल, उसका जो प्लेट्स है, उसका फड़ा, फड़ा मीन्स उसका जो लोखंड का जो प्लेट्स है जो ज़मीन के अंदर जाता है, उसमें नागिन डसली, यानी कि नागिन सांप नागनी वो क्या किया? डस लिया। बैलाची दातखुडी बसली और इसमें इतने में क्या हो गया? बैल का दांतकुड़ी बसली, मतलब जैसा फिट्स वगैरह होता तो दांत जैसा एकदम अ, क्या बोलते हैं, टाइट हो जाता है, मुंह कुछ मुंह से कुछ बोल नहीं पाते, तो वैसा बैल एकदम चुप हो गई। नांगराची नदी झाली और ये जो नांगर है यानी कि ये जो हल है, जो ट्रैक्टर आजकल के ज़माने में यूज़ करते, पहले हल था, तो उसका नदी बन गया। बैलाला आंघोळ घातली, बैल को नहलाया, आंघोळ घातली, त्याचा साप झाला, तो वो क्या बन गया? सांप बन गया। नागणीला घेऊन पळाला और ये सांप नागनी को लेकर भाग गया। हे सांगताना आज ये सब कहानी है, कोई मतलब नहीं है, कुछ एक दूसरे से कनेक्शन नहीं है, बेमतलब का जैसे जादू के जैसा कोई कहानी बता रही है। हे सांगताना आजीच्या चेहऱ्यावरचे बदलणारे भाव, लेकिन ये कहानी बोलने पर आजी का जो चेहरे पे जो बदलता हुआ भावनाएं हैं, हाताच्या हालचाली, हाथ का जो इशारा वगैरह जो करती है हाथ से, या साऱ्यातून हे सारं आपल्यासमोर घडलं घडत आहे। ये सब देखने पर और उनका एक्सप्रेशन देखने पर ऐसा लगा कि ये सगळं गोष्ट आपल्या समोरच घडतं आहे, मतलब हमारे पास में ही सामने ही हो रहा है ऐसा लगता है। आपण पाहत आहोत और वो स्टोरी हम वो घटना होते हुए हम देख रहा है असं वाटून अंगावर शहर शहारे यायचे, ऐसा लगकर ऐसा फील होकर आ, आंग में रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ही गोष्ट ऐकल्यानंतर कित्येक दिवस ही गोष्ट माझ्या स्वप्नात जशीच्या तशी घडायची। ये कहानी सुनने के बाद कित्येक दिवस मतलब कितने बार कितने दिन ही गोष्ट माझ्या स्वप्नात यानी कहानी मेरे सपने में वैसे के वैसे होने का। बैल आंघोळ करायला लागला की डोळे टक्क उघडे पडायचे। और मतलब ये जो कहानी के अंदर का बैल को जो नहलाने का जो तरीका मतलब जो टाइम आएगा वो जैसे ही दिमाग में आ जाता है या सपने में आ जाते हैं, माझे डोळे टक्क उघडे पडायचे, मतलब मैं आंखें एकदम खुला रखने का। तिथून पुढं झोपच लागायची नाही और उसके आगे तो नींद लगने का ही नहीं। कधीतरी आपल्या स्वप्नातला साप नागिन घेऊन जाईल, मतलब कभी तो कभी अपना सपने के अंदर का सपने सपने में जो सांप है वो नागिन को लेकर चले जाएंगे आणि आपल्याला हे स्वप्न पडायचं बंद होईल और तब से लेकर ये सप सपना आना बंद हो जाएगा असं वाटायचं, ऐसा मुझे लगता था। पण कैक वर्षात असं कधी घडलं नाही। लेकिन कैक कैक मतलब कितने बहुत सारे वर्षों से तो ऐसा कभी हुआ ही नहीं। ही कथा कधी अचानक स्वप्नात येतेच और ये कहानी अचानक कभी सपने में आ जाता है। आजीने कैक गोष्टी सांगितलं, कैक मीन्स कितने, बहुत सारे, कितने सारे कहानियाँ बोले, पण एवढीच कशी मेंदूत रुंतून बसली हा प्रश्न अनुत्तरित आहे। लेकिन ये एक कहानी मेंदूत यानी दिमाग में ऐसा कैसा घुस के बैठ गया, इसका अनुत्तरित मतलब प्रश्न, ये सवाल अनुत्तरित है जिसका जवाब ही नहीं है।
त्या काळी आणि त्यानंतर या गोष्टीचा अर्थ आजीला विचारला होता तर ती फक्त हसायची. अगर उसी वक्त या उसके बाद भी कभी या गोष्टीचा अर्थ, इस कहानी का मतलब क्या है, असं आजीला विचारलं तर, अगर मैंने आजी को पूछा होता तो ती फक्त फक्त हसायची. वो सिर्फ मुस्कुरा के दिखाती थी. मध्येच एकदा म्हणाली, बीच में एक बार ऐसे बोली, गाव ग गरतीला सपान धरतीला, धरती दुवापली माती हराकली, आता हे कोणाला कळणार? ऐसा एक दिन उन्होंने ऐसा कहा कि गाव गरतीला सपान धरतीला, धरती दुवातली दुवापली माती हराकली. तो इसका मतलब भी किसको क्या मालूम, उन्होंने कैसे तो बोल दिए. पर इसका मतलब ऐसा होता है कि गांव गरतीला यानी गांव में जो औरतें हैं या गांव में जो कुलीनता अगर है, मतलब जो अच्छे व्यवहार अगर गांव में लोगों के बीच में है, तर तिथला धरतीला ही सुंदर स्वप्न पड़ता, तो उधर का मिट्टी को भी अच्छा सपन आएगा और माती हरकून जातील आणि आनंदी होतील. मतलब मिट्टी बहुत ही खुश हो जाएगा और मिट्टी में अच्छे अच्छे फसल उगाएगा ऐसा. पर किस मतलब से बोली कोणाला कळलं नाही. सखू आजी गावातल्या कुणाच्याही बारशाला, लग्नाला, मयताला हटकून पुढं असायचीच. तो ये सखू आजी अगर गांव में किसी का भी बारशा मतलब बच्चे जन्म लिए तो उनका नामकरण करने का जो त्यौहार होता है, उसमें लग्नाला मतलब शादी में, मय्यताला किसी का मौत हो गया वहाँ पर हर जगह में हटकून पुढं असायचीच, एकदम सबसे आगे ही रहने की. सगळं तिच्या म्हणण्यानुसार चालायचं. सब जगह में चाहे कुछ भी ऐसा सिचुएशन हो, सब जगह में सखू आजी जिस तरह बोलते उसके हिसाब से ही होता था. तिच्या शब्दाला चॅलेंज नसायचं. उन्होंने जो बोला वो बात को कोई चैलेंज करते नहीं थे, फॉलो करते थे. गावातल्या बापाई माणसात ती एकदम बरोबरीने वावरायची. जो गांव के जो बापाई माणस है यानी कि जो बड़े आदमी लोग, बुजुर्ग लोग या जो बड़े समाज में डिसीजन वगैरह लेने वाले जो बड़े बड़े आदमी लोग हैं, त्यांचे सोबत उनके साथ त्यांच्या बरोबरीने वावरायची. मतलब उनके ही लेवल में कट टू कट उनके ही जैसे ही साथ में बिहेव करने का. एकदा गावाच्या लक्ष्मीची जत्रा ठरली. एक बार गांव में लक्ष्मी देवी की जत्रा मतलब मेला लगा. ईड पडलं, चाकबंदी झाली, मतलब सब जगह में भीड़ वगैरह हो गया, पब्लिक जमा हो गए, चाकबंदी झाली मतलब बैलगाड़ी वगैरह जाना आना, यहाँ वहाँ लोग आना जाना बंद कर दिया, मतलब उधर ही गांव का ही लक्ष्मी देवी की जत्रा है. अशाच गावातली सॉरी असाच गावातली वस्तू बाहेर जाऊ द्यायची नाही असा नियम. और तो ये लक्ष्मीची जत्रा जब होता है गांव में तो गांव में से कोई भी वस्तु, क्योंकि गांव के हर एक वस्तु लक्ष्मी देवी का then है, तो कोई भी वस्तु गांव से बाहर जाना नहीं, ऐसा एक नियम था, ऐसा एक कानून था वहाँ.
अशात इतने इस मतलब ऐसे कंडीशन में सातबा घोरपड्यांचा पोरगा, सातबा नाम, सातबा घोरपड़े नाम का व्यक्ति का पोरगा मतलब बेटा, वावगं वागला मतलब जो गलत तरीके से बिहेव किया, मतलब कानून को तोड़ दिया, उल्लंघन कर दिया कानून का, शायद गांव से कोई चीज़ बाहर पहुंचाया होगा। गांव बैठक बसली, मतलब जो सरपंच लोग वगैरह बैठ बिठाकर बैठक बिठाया डिसीजन लेने के लिए। पंच म्हणाले, रिवाजानुसार सातब्याच्या पोराला दंड कराच। जो जैसा हमारा इधर का रीति रिवाज है उसके हिसाब से तो सा, ये सातबा का बेटे को कठिन से कठिन क्या देना है, दंड देना है। सगळ्यांनी माना डोलावल्या, सभी लोग मुंडी हिलाया, मतलब सभी लोग एग्री कर लिए। निर्णय फाइनल, तो अभी डिसीजन हो गया, फाइनल हो गया कि ये लड़के को सजा देने का है। एवढ्यात म्हातारी उठली, इतने में म्हातारी उठी, सखू आजी उठी, म्हणाली, पोरगं मांडीवर घाण करते म्हणून मांडी कापता वया। बोले कि पोरगं मांडीवर घाण करते म्हणून, मतलब बच्चा गोद में बैठकर अगर शीशी किया बोल के मांडी कापता हुआ आएगा, मतलब मांडी को ही हम काट देंगे, गोद काट देंगे। सगळे टाळा पाळू पगळून बघाय लागले, सभी लोग एकदम आ वासून बघायला लागले, मतलब मुंह खुले के खुले रह गए उनका जवाब सुनकर। बोलायचं काय, शेवटी सगळे उठले। तो इतनी सी छोटी एक गलती के लिए इतना सब कुछ करेगा, वो तरीके से उन्होंने बोला और सब जन चुपचाप उधर से उठे, आपापल्या घराच्या वाटेला लागले। सब जन अपने अपने घर के रास्ते पकड़े। सातबाच्या पोराला कोणीच काही बोललं नाही और सातबा का बेटे को कोई भी किसी ने कुछ बोला नहीं। म्हातारीची गावाला भीती होती, मतलब इनडायरेक्टली बताया जाएगा तो ये सखू आजी से पूरे गांव के लोग रिस्पेक्टफुली डरते थे। एकदा सखू आजी गावातल्या आया बाया गोळा करून आमच्या घरात आली। एक दिन सखू आजी ने गावातल्या आया बाया मतलब लेडीज को गोळा करून इकट्ठा करून आमच्या घरात आली, हमारे घर में आई। तेव्हा मी कॉलेजात होतो, तभी मैं कॉलेज में पढ़ रहा था। आमच्या भागात तेव्हा प्रौढ साक्षरतेचे वर्ग जोरात होतो होते। हमारे गांव में तभी प्रौढ़ साक्षरता मतलब जो वयस्कर लोग हैं, जो उम्र के लोग हैं, जो बचपन में पढ़ नहीं सके, ऐसे जो बूढ़े हो गए हुए लोगों को साक्षरता यानी उनको साक्षर बनाने का यानी लिखने पढ़ने सिखाने का प्रोग्राम चलता था बहुत ही ज़ोर से। पण आमच्या गावात एकही चालत नव्हता। लेकिन हमारे गांव में कोई भी ऐसा साक्षरता वर्ग यानी बुजुर्गों को सिखाने का जो क्लास चलता नहीं था। म्हातारी सगळ्या आयाबायांच्या समोर म्हणाली, सभी औरतों को वगैरह लेकर आके उनके समोर उनके सामने बोली, आमचं पोरगं एवढं काय काय शिकलं, मतलब हमारे ये बेटा, उनका बेटा थोड़ी ना है पर गांव का बेटा है, बराबर। तो लेखक को देके बोला, आमचं पोरगं एवढं काय काय शिकलं शिकलंय, हमारे ये लड़का कितने क्या क्या सीखा है, आपल्याला दूसरा मास्टर कशाला पाहिजे, हमको बाहर का या दूसरा कोई मास्टर, कोई सर, कोई टीचर का क्या ज़रूरत है, तू शिकवी शिकीव।
हाँ, तू शिकीवर मतलब तू ही सिखा लेना आम्हाला, हमको तू ही सिखा देना। सखू आजी पंधरा दिवसात वाचायला शिकली। इस तरह हमारा लेखक ये जो लेडीज है, लेडीज लोगों को, ये बुजुर्गों को सिखाने चालू किए। आणि सखू आजी पंधरा दिवसांत यानी सिर्फ फिफ्टीन दिन के अंदर वाचायला शिकली, पढ़ने के लिए सीखी। सगळ्या बायकांना शिकवत सुटली। सिर्फ ऐसा नहीं कि वो खुद सीखी, वैसा नहीं है, और वो दूसरे बायकांना, दूसरे औरतों को लिखना पढ़ना सिखाने भी लग गई। त्यावेळी आमच्या गावचा सरपंच अंग अंगठेवाला होता। अंगठेवाला मतलब अंगठे छाप, अंगूठे छाप मतलब जिसको पढ़ने लिखने इवन सही करने तक नहीं आता। तो हमारे जो सरपंच है हमारे गांव के, वो अंगठेवाला था। त्याला तिने चावडीतच गाठला, मतलब ऑफिस के सामने या जहाँ पे मीटिंग वगैरह होता है उधर ही सखू आजी को पकड़ी पकड़ा, मतलब उनसे मिला। आठवड्यात सही पुरता साक्षर केला। और ये जो सरपंच है उसको सखू आजी ने सामने ही सामने, मतलब ऑफिस के या जहाँ पे मीटिंग होता है वहीं के वहीं पकड़ी और हफ्ते भर में उन्हें सही पुरता साक्षर केला, मतलब सही अपने नाम से अपना नाम लिखकर साइन करने का उतना तो साक्षर किया। आमच्या गावातला चोपडा यांचा पोरगा, हमारे गांव में चोपड़ा नाम का जो बंदा है उसका पोरगा, उनका बेटा पहिल्यांदा पोली पुलिस झाला। मतलब सबसे पहली बार हमारे गांव से एक लड़का पुलिस बन गया, पहिल्यांदा पोलीस झाला। म्हातारीने गावच्या बायका गोळा करून, म्हातारी ने क्या किया, गांव के औरतों को सबको जमा करके त्याला ड्रेसवर ओवाळले, उनको वो पुलिस की वर्दी पर ही ओवाळले। ओवाळलं मतलब आरती उतारा। दही साखरेने तोंड गोड केलं। दही साकर का, दही शक्कर का मीठा उसके मुंह में दिया या फिर मुंह मीठा किया। गाव म्हणजे म्हातारीचा गोतावळा। इस तरह ये गाव बोलेगा तो म्हातारीचा गोतावळा, गोतावळा मतलब रिलेटिव्स, पूरे नातेवाईक। तिला गावातल्या सगळ्या लहान थोरांमध्ये आपलं घर दिसायचे। गांव के हर छोटे बड़ों के सभी के बीच अपना घर ही दिख, दिखाई देता था उसको, यानी हर कोई अपने लगते थे। सखू आजी शिकली सवरली असती, अगर ये शकवाई सखुआई शिकली सवरली असली, असली मतलब अगर एजुकेटेड होती, सीखा पढ़ा मतलब सीखी हुई पढ़ी हुई होती, तर शहरात जन्मली असली और शहर में अगर जन्म लिया होता तर कुठल्या कुठल्या कुठं पोहोचली असती, कहाँ का कहाँ पहुँच गई होती। इतकी प्रचंड बुद्धी तिला लाभली होती। प्रचंड यानी इतना बड़ा, इतना ज़्यादा भारी बुद्धि दिमाग उन्हें मिला था। पण ते तिच्या नशिबात नव्हतं म्हणून काही बिघडलं नव्हतं। लेकिन ये एजुकेशन, हाईली स्टडीज़, सिटी में रहना, ये सब उनके नसीब में नहीं है, इसका मतलब उससे कोई बिगड़ा नहीं था। तिनं सगळं तिच्या हयातीत काबीज केलं होतं. अपना हयातीत यानी अपने पूरे जन्म में, अपने पूरे जीवन में उन्होंने ये सभी कुछ का हासिल किया था. सखू आजी मरण पावली. ये सखू आजी आज गुजर गई. लहान पोरांपासून म्हाताऱ्या कोत्यारांपर्यंत प्रत्येकाच्या डोळ्यातून पाणी आले. छोटे बच्चों से लेकर म्हाताऱ्या कोत्यारा, मतलब ऐसे ही नॉर्मली बोलते हैं, बूढ़े बुजुर्ग सभी लोगों के मन आंखों में पानी आया. गाव पोरकं झालं. पोरकं झालं म्हणजे म्हणजे अनाथ हो गया. गाव में से सखू आजी चली गई तो गाव अनाथ हो गया. आता फक्त आजीच्या दंतकथा. दंतकथा मतलब ट्रेडिशनली बोल के सुनाया सुनाया हुआ कहानी, लेजेंड्स. घडलेल्या न घडलेल्या, कुछ हो गया हुआ भी है, कुछ नहीं भी हो गया हुआ है, लेकिन लोग बोलते रहते सखू आजी का कहानियाँ. प्रत्येक गावात अशी एक आजी गावच्या गोतावळा सांभाळून गेलेलीच असते. ऐसा हर एक गांव में गांव का ही अपनी एक आजी गांव का गोतावळा, गोतावळा यानी रिलेशनशिप को बचाने के लिए, संभालने के लिए रहता ही है. आता गांव गाड़ा बदलला, लेकिन अभी सिचुएशन ऐसा नहीं है. गांव गाड़ा बदलला यानी कि गांव का एडमिनिस्ट्रेशन, तौर तरीका सब बदल गया. आजीला जागाच उरली नहीं. अभी कोई आजी के लिए, कोई मातारी के लिए कोई गांव में जगह ही नहीं बचा. अडचण फक्त उद्याच्या मुलांची, लेकिन अडचण यानी प्रॉब्लम फक्त उद्याच्या मुलांची, यानी आने वाले जनरेशन के बच्चों का है, उनको प्रॉब्लम होता है. त्यांनी अशा आजीची आठवण कुठली सांगायची. ऐसा जिस तरह मैं आज एक सखू आजी का आठवण यानी यादें आपके साथ शेयर करते वैसे आने वाले जनरेशन के पास कौन सी ऐसे आजी होगी जिनका आठवण, जिनके बारे में, जिनके यादें आने वाले या उसके आगे की पीढ़ियों से बात कर सके.